हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मुझे पता है आप अभी अच्छा फील नहीं कर रहे हो क्योंकि मार्केट थोड़ा नीचे जाती दिख रही है, लेकिन अगर आपने हमारी कल की वीडियो देखी होगी, इसका एंटिसिपेशन हमने पहले ही आपको 24 घंटे पहले करके बता दिया था कि ऐसा हो सकता है और आपको इसकी तैयारी करके रखनी चाहिए, और उसका रीज़न आपको हमने उस वीडियो के अंदर बता दिया था। लेकिन कई लोग हैं जो क्या करते हैं, देखो यही तो फ़र्क है ना, जिनको थोड़ी समझ होती है और वो कोशिश करते हैं एनालाइज करने की, प्रिडिक्ट करने की, और ज़्यादातर उनकी चीज़ें अच्छी जाती हैं या वो मेंटली प्रिपेयर होते हैं। और कई लोग इस टाइम पे हक्के बक्के रह गए होंगे, हाथ पैर फूलने शुरू हो गए होंगे क्योंकि मार्केट यहाँ क्रैश कर रही है। Bitcoin एक डेढ़ परसेंट टूटता है तो ऑल्ट कॉइन्स तीन चार पाँच परसेंट तक टूट जाते हैं। और यहाँ पर बड़े बड़े कॉइन की बात करते हैं, डॉज डॉट, वो तो अपने लोअर लो लगाए जा रहे हैं, यानी कि अपना जो रिसेंट लो था या आप कह लीजिए अभी तक का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद अपने लो को वो टेस्ट कर रहे हैं। तो सदमे में तो आना तो लाजमी है, लेकिन ये क्विक अपडेट है, मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि हम सबको पता है कि ग्लोबली थोड़ी टेंशन हुई पड़ी है और इसराइल का पता है, हमास का पता है, फ़िलिस्तीन का पता है कि वहाँ पे इश्यूज़ निकल के आ रहे हैं और इसकी वजह से पूरी ग्लोबल मार्केट के ऊपर हमें इसका इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। और ये चीज़ हमने आपको 24 घंटे पहले बता दी थी कि ऐसा हो सकता है। सबसे पहले आपको यहाँ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये सब चीज़ें टेम्परेरी होती हैं। हमने क्या-क्या देखा है cryptocurrency के अंदर, कितना बड़ा क्रैश होते देखा है। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले जो है एक लंबी सांस लीजिए और हक्के बक्के या टेंशन में आने से पहले चीज़ों को समझिए कि यहाँ पर cryptocurrency ख़त्म नहीं होने जा रही है। सबसे पहले ये चीज़ को रियलाइज़ कीजिएगा। और अगर आपको लगता है हम कोशिश करते हैं सही टाइम पे सही चीज़ें आपको बताने की, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर कीजिए ताकि लोगों तक ये चीज़ें पहुंच सके कि हमारा कोशिश, जो हमारी कोशिश है, आपको जो भी सिचुएशन हो हम आपके साथ बने रहें और आपको कंटेंट शेयर करते रहें। लेकिन अभी सिचुएशन क्या है, और आपको पता ही है, जैसे मैंने अभी बताया कि ग्लोबल टेंशन बढ़ी पड़ी है और सुनने में आ रहा है कि यहाँ पर हो सकता है ये एस्केलेट करे और अरब की कंट्रीज़ इन्वॉल्व होती दिखें। हमें नहीं पता ये होगा कि नहीं होगा, लेकिन अगर ये होता है तो मार्केट पे इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम के ऊपर, और उसकी हीट हमें bitcoin और cryptocurrency पे देखने को मिल सकती है। लेकिन ये टेम्परेरी होगा। अब वो क्यों, वो समझिए।
हमने कल आपको बताया था कि कल संडे है तो यहाँ पे मार्केट ज़्यादा रिएक्ट करती नहीं दिखेगी, bitcoin cryptocurrency रिएक्ट नहीं करती दिखेंगी, लेकिन मंडे के दिन आपको ये देखने को मिलेगा। इंडियन मार्केट पे इंपैक्ट देखने को मिला, जापानीज मार्केट पे देखने को मिला, एशियन मार्केट पे और यूरोपियन मार्केट पे भी इसका अभी इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर सिचुएशन क्या है, शाम को जब अमेरिकन मार्केट खुलेंगी और उम्मीद की जा रही है, क्योंकि जो फ्यूचर्स हैं वो कहीं ना कहीं नेगेटिव के अंदर है, तो उम्मीद की जा रही है कि वो नेगेटिव ही खुलेंगे, तो कहीं ना कहीं cryptocurrency market पे उसकी हीट फील होती है। क्योंकि जब cryptocurrency market आप देखो स्टॉक मार्केट जैसे रिएक्ट करती है शॉर्ट टर्म के अंदर, तो उसका उसको फॉलो करती है। यूजुअली तो इसके अगेंस्ट जाना चाहिए, लेकिन उसको फॉलो करती दिख रही है और यही चीज़ अभी हमें bitcoin के प्राइस या cryptocurrency market के अंदर देखने को मिल रही है। लेकिन लार्जर पिक्चर देखें, आपको भी पता है bitcoin बना क्यों था, एक ऑल्टरनेटिव फाइनेंशियल सिस्टम बनाने की कोशिश की थी, पैरेलल इकोनॉमी बनाने की कोशिश की थी। यहाँ पर एक चीज़ आप समझिएगा, इस टाइम पे एक्चुअल में गोल्ड का प्राइस देखते हो तो वो एक परसेंट से ऊपर यहाँ पे बढ़ा हुआ है और यहाँ पर गोल्ड का प्राइस बढ़ रहा है। ऑयल आपको पता है जब ऐसी टेंशन होती है तो ऑयल के प्राइस के अंदर स्पाइक देखने को मिलती है, तो क्रूड ऑयल का जो है प्राइस वो भी बढ़ता दिख रहा है। और bitcoin को जिसको हम डिजिटल गोल्ड कहते हैं, तो टेम्परेरी तो ये यहाँ पे नीचे आता दिख रहा है, लेकिन देर सवेर में ये यहाँ से बाउंस बैक करेगा। और एक्चुअल में इसका काम ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम अगर अच्छा नहीं करता है, वर्ल्ड की ग्लोबल इकोनॉमी अच्छी नहीं करती है, स्टॉक्स अच्छे नहीं करते हैं, तो इसको अच्छा परफॉर्म करना चाहिए, क्योंकि इसको एज अ हेज जैसे गोल्ड को कंसिडर किया जाता है, इसको किया जाता है। तो शॉर्ट टर्म में ऐसा हमें फॉलो करता दिखता है, लेकिन थोड़े से टाइम बाद क्विकली ये यहाँ से बाउंस बैक करता दिखेगा। कहाँ तक पहुँच सकता है वो मैं अभी आगे इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर आपको जो समझने की बात है, जो हम आपको बताना चाह रहे हैं, तो घबराना नहीं है, ये यहाँ पे अपॉर्चुनिटी की तरह आप ले सकते हो। अब यहाँ पर सिर्फ ये बात नहीं है, ये हफ्ता थोड़ा सा उलझनों भरा रह सकता है और अभी अगर अगर एस्केलेट होती है सिचुएशन ग्लोबली तो मार्केट के अंदर थोड़ा पैनिक देखने को मिल सकता है। पाँच दस परसेंट की जो है गिरावट के लिए हमें पहले से ही तैयार रहना चाहिए। लेकिन CPI डाटा भी रिलीज़ होना है यूएसए का, और वो होना है बारह तारीख को, और उसके अंदर भी उम्मीद की जा रही है वो भी बढ़ के निकलेगा। पिछली बार भी ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा सा बढ़ के निकला था, 3.7 आया था, 3.6 फोरकास्टेड था, लेकिन इस बार भी कह रहे हैं, इस बार फोरकास्टेड है 3.6, उम्मीद की जा रही है इस बार भी बढ़ के निकलेगा। अगर ये बढ़ के निकलता है तो स्टॉक मार्केट के ऊपर इंपैक्ट देखने को मिलेगा और इसका हीट शॉर्ट टर्म के अंदर bitcoin और cryptocurrency पे भी देखने को मिल सकती है। तो ये दो फैक्टर हैं जिसकी वजह से अभी हमें मार्केट के अंदर प्रेशर देखने को मिल रहा है। अब सवाल आता है कि यहाँ पर करें तो करें क्या bitcoin को लेके।
यहाँ पे कुछ नहीं करना, चीज़ों को थोड़ा सा ईज आउट करो और आपको ये पता होना चाहिए कि सपोर्ट कहाँ है। अगर आप देखते हो डे कैंडल को छोड़ दो, मंथली कैंडल या वीकली कैंडल में आते हो तो आपको यहाँ पर सत्ताईस हज़ार पचास मंथ मूविंग एवरेज की सपोर्ट मिलती है। यानी कि उम्मीद पूरी है कि सत्ताईस हज़ार डॉलर अगर शाम को मार्केट खुलती है, सत्ताईस हज़ार डॉलर तक आए और वहाँ से बाउंस बैक कर जाए, तो पहला सिचुएशन ये होगी। तो अगर आप एंट्री ले रहे हो पार्ट में तो सत्ताईस हज़ार डॉलर के आसपास ले सकते हो। अगर यहाँ नहीं टिकता है सत्ताईस हज़ार डॉलर के ऊपर तो हो सकता है ये साढ़े पच्चीस हज़ार डॉलर के आप पच्चीस हज़ार डॉलर को टेस्ट करें और ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी की तरह लीजिएगा। शायद दोबारा आपको मौका bitcoin और cryptocurrency market पच्चीस हज़ार डॉलर पे ना दे। तो दो लेवल पे, दो जगह पे हमें एंट्री यहाँ पे बनाने का मौका मिल रहा है। शॉर्ट टर्म में एंट्री यहाँ पे बना के हम थोड़ा अर्निंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक और फैक्टर है जो शायद आप नज़रअंदाज कर रहे हैं, वो है कि जो 200 वीक मूविंग एवरेज है, पिछले हफ्ते वो पॉजिटिव क्लोज हुआ था। पॉजिटिव क्या, हल्का सा 50 डॉलर के ऊपर नीचे वो ऊपर क्लोज हुआ था और इस टाइम पे 50-100 डॉलर नीचे क्लोज हुआ है। तो इसको भी कहीं ना कहीं हम पॉजिटिवली तो नहीं लेंगे और उसका टेक्निकली भी प्रेशर हमें अभी देखने को मिल रहा है। 200 वीक मूविंग एवरेज जो कि लगभग अट्ठाईस हज़ार पचास डॉलर के आसपास आता है, उसके नीचे ही इसने क्लोज किया। अभी आता है अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचास डॉलर। तो अब इसके लिए चैलेंज रहेगा कि अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचास, दो सौ डॉलर के आसपास इसके लिए एक तरह से रेजिस्टेंस यहाँ पर है जो इसको ब्रेक करना है अगर हम चाहते हैं कि ये तीस इकतीस हज़ार डॉलर अक्टूबर के अंदर लगातार दिखे। और अगर मार्केट में एस्केलेशन होती है, ग्लोबली सिचुएशन ख़राब होती है, तो थोड़े चैलेंज टेम्परेरी आ सकते हैं, लेकिन इस चीज़ से हमें परेशान नहीं होना है। और यहाँ पर बस जैसे शेर होता है ना, घात लगा के बैठता है, तो हमें घात लगा के बैठना है कि हमारे मौके आएंगे, हम उनको नहीं छोड़ेंगे। हो सकता है एक दो बार हम शेर भी घायल होता है तो आप घायल भी हों, इसके लिए आपको वो कहते हैं ना स्टॉप लॉस जो होता है वो लगा के रखना है और अपने आप को माइंड प्रिपेयर करके रखो और ये ध्यान रखो कि उतना इन्वेस्ट करो जिससे आपकी रातों की नींद ना उड़े। कई लोग क्या है, पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट लगा देते हैं और ऊपर नीचे होता है तो उनके दिल की धड़कनें बढ़नी शुरू हो जाती हैं, रातों की नींद उड़नी शुरू हो जाती है। ऐसे काम मत करो भैया, अगर आप एक्चुअल में लॉन्ग टर्म के अंदर टिके रहना चाहते हो, वेल्थ जनरेट करना चाहते हो, नहीं तो परेशान भी रहोगे, औने पौने दामों में अपना माल भी बेच दोगे और फिर बाद में कुछ टाइम के बाद में रिग्रेट करते रह जाओगे। इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। बाकी रही दूसरे कॉइन्स की बात, आपको मैं बता दूं कि जितने भी बड़े-बड़े कॉइन्स हैं वो भी इस टाइम पे जो है यहाँ पर क्रैश होते दिख रहे हैं। डॉज की बात करें, डॉज अगर आपको zero point five five, zero point zero five five dollar के आसपास मिल जाए तो मिस मत करना। XRP अगर आपको four point zero point four five four six dollar के आसपास मिल जाए तो वहाँ मिस मत करना। Shiba inu बहुत अच्छी एंट्री यहाँ पे दे रहा है, लगभग सिक्सटी सिक्स एट्टी के आसपास अगर यहाँ मिल जाए, साढ़े छः सौ पे आ जाए तो एक बड़ी एंट्री हो सकती है। मैं बात कर रहा हूँ zero point double zero triple zero six eight zero है, सिक्स फिफ्टी के आसपास मिल जाए तो एक बड़ी एंट्री यहाँ पे आप बना लीजिएगा। तो कह लीजिए पाँच दस परसेंट अगर टूटते हैं तो यहाँ पर मिस मत करना, इन बड़े कॉइन्स के ऊपर भी नज़र बना के रखे रखना।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। हमारा कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और शेयर कीजिए ताकि लोगों तक पहुँचे। और जो इस चीज़ के लिए टेंशन लेके बैठे हुए हैं तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आपको सोचने की और ठंडे दिमाग से काम करने की ज़रूरत है। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल ना भूलिए। अभी के लिए बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।